बिहार में हम लोगों को खाकी वर्दी पर भरोसा नहीं रहा। यही वजह है कि खुद ही खाकी वर्दी के बिना कभी चोर को पकड़ते हैं तो कभी उसकी पिटाई कुछ ऐसे कर देते हैं जो कि कोई थानेदार भी नहीं करता हो। अब या तो बिहार पुलिस के रवैया को देख लोग खुद ही न्याय पाने के रास्ते पर चल पड़ते हैं या फिर कोई खौफ, कोई डर उनके अंदर पुलिस को लेकर नहीं है। इसीलिए कभी चोर को पकड़ सजा भी कुछ इस तरीके से देते हैं जिसे देख लोगों के रोंगटे खड़े हो जाए। और ऐसे ही बेरहम तरीके से सजा देने का वीडियो कटिहार से वायरल हो रहा है, जहां दूर दूर तक कोई पुलिस प्रशासन नजर नहीं आ रही, जहां एक युवक को पेड़ से उल्टा लटका कर उसकी जोरदार पिटाई की जा रही है, जिसका वीडियो अब तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। ना ही पुलिस पर भरोसा और ना ही खाकी वर्दी का डर, लोगों के द्वारा खुद ही इंसाफ पाने का ये पहला मामला नहीं है जब लोग दूसरे की जान लेने पर तुले होते हैं, लेकिन कोई पुलिस प्रशासन वहां मौजूद नहीं रहता। बता दें, बिहार के कटिहार में लगातार बाइक चोरी के मामले बढ़ते जा रहे हैं, जिस बीच अब वहां के लोगों ने कानून को भी अपने हाथ में लेना शुरू कर दिया है। बाइक चोरी करते हुए एक युवक को पकड़ने के बाद उसकी जमकर पिटाई की गई है, जहां पिटाई ऐसी क्रूरता से की गई है कि सारी इंसानियत की हदें पार हो चुकी हैं। गांव के लोगों ने सारी हदें पार कर दी है। जी हां, चोरी के आरोप में पकड़े गए युवक को पेड़ से उल्टा लटकाया जाता है और फिर उसकी जमकर पिटाई की जाती है। बता दें, ये पूरा मामला कटिहार जिले के बारसोई का है, जहां करणपुर इलाके से पिछले दिनों एक बाइक की चोरी हुई थी और उस चोरी की वारदात वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी, जिसकी जांच के बाद आरोपी की पहचान हुई और लोगों ने सिसबनी गांव पहुंचकर चोरी के आरोप में सुमन कुमार राय को पकड़ लिया और वहीं पेड़ से उल्टा लटकाकर उसकी जमकर पिटाई भी की। युवक अपनी जिंदगी की भीख मांगते रहा, लेकिन किसी ने उसकी एक नहीं सुनी। वहीं इस पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर किसी ने पोस्ट कर दिया, फिर उसे वायरल होते देर नहीं लगे और धीरे धीरे सभी को इस बेरहम लोगों की सच्चाई पता चल गई। वायरल होते हुए वीडियो को पुलिस तक पहुंच, जब वो वीडियो पुलिस तक पहुंचता है तो पुलिस का कहना है कि वो मामले की जांच कर रही है और इस मामले में जिनका भी नाम सामने आएगा उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि किसी को भी कानून अपने हाथ में लेने की इजाजत नहीं होती। ऐसे में कुछ दिन पहले भी पटना के मनेर बाजार से मानवता को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई थी, जहां बाजार में एक नाबालिग को चोरी के अपराध में शामिल होने के शक में लोगों ने पोल से बांधकर खूब पीटा था। घंटों पिटाई के बाद भी उस नाबालिग ने जब नहीं मानी तो उसे चोरी की उसने चोरी की है, जिसके बाद उसे तो छोड़ दिया गया, लेकिन तब तक उसकी हालत बेहद ही ज्यादा खराब हो चुकी थी।
ऐसे में पुलिस को उस मामले में कुछ भी बोलने को तैयार नहीं थी। पुलिस से जब सवाल किए जाते हैं तो पुलिस भी बहाने बनाते हुए नजर आती है, लेकिन लोगों ने उस नाबालिग को पकड़कर पोल से बांधकर खूब उसकी पिटाई की और सिर्फ उनको शक था कि उसने मोबाइल चोरी की है। जिस दौरान वो नाबालिग जोर जोर से रोता रहा, खुद को बचाने की मांग करता रहा, अपनी जान की भीख मांगते रहा, लेकिन लोगों ने उसकी एक नहीं सुनी, उसको पिटना उसको बंद नहीं किया। ऐसे में जहां लोगों को पुलिस को सूचना देनी थी, लेकिन वो खुद ही पुलिस बन बैठे और उस लड़के की खूब पिटाई की, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो गया था। और अब ये मामला जो कि कटिहार से सामने आया है वो भी कुछ वैसा ही है, जहां खुद पुलिस बन बैठे लोग आरोपी की पिटाई करते हुए नजर आए। ऐसे में अब आगे जो भी इस मामले को लेकर अपडेट्स आएंगे, क्योंकि पुलिस का कहना है कि हम इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं और जो भी लोग इसमें शामिल होंगे, जिनका भी नाम इसमें सामने आएगा, उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि किसी को हक नहीं कि वो कानून को अपने हाथ में ले और किसी को इस तरीके से बेरहमी से पिटाई करे। ऐसे में जो भी अपडेट्स आएंगे वो भी हम आपको जरूर बताएंगे। साथ ही आप ये भी बताइए कि क्या लोगों की ऐसे आरोपी को बेरहमी से मारकर सजा देनी किस हद तक आप सही मानते हैं और कानून को हाथ में लेना किस हद तक लोगों के लिए सही है। तो इसी सवाल के साथ हमें दीजिए इजाजत और देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।